Hello guys, welcome to Arpan Gaming, welcome to Free Fire Battlegrounds. तो आज की वीडियो में मेन सीक्रेट टॉप लेवल का टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाले हैं जो आपको हेल्प करेगा पूरा solo vs squad खेलने में एंड आउट करने में। फर्स्ट से लास्ट तक मैं बताने वाला हूँ। मैं जो सालों भर जो टिप्स एंड ट्रिक्स यूज़ करते रहा हूँ आज बताने वाला हूँ। तो आप सभी ज़रूर वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे दबा देना। solo vs squad बहुत बड़ी चीज़ है, गेम प्ले के अंदर है, आपको गेम पे इम्प्रूव करना है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, ज़्यादा से ज़्यादा फर्स्ट टेस्ट खेलना है, तो solo vs squad आपको खेलना पड़ेगा, है ना। प्रो बनने में, noob to pro बनने में solo vs squad हेल्प करता है। First solo then solo versus duo then solo versus squad आपको खेलना पड़ेगा first test and OP level का प्लेयर बनने के लिए। तो आज मैं बताने वाला हूँ टॉप लेवल का solo vs squad सीक्रेट जो आपको हेल्प करेगा, आपकी गेम प्ले को इंप्रूव करेगा, आपकी स्पीड को इंक्रीज करेगा। तो ज़रूर लाइक कर देना। तो चलो बताते हैं, फर्स्ट नंबर से हम स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट नंबर हम बात करेंगे solo vs squad खेलने के लिए ज़रूरतमंद चीज़ें। तो solo vs squad तो आप एडम लेके ऑल टाइम मार नहीं पाओगे क्योंकि Adam not a perfect character, ये सिर्फ कलर चेंज करवाता है और कुछ नहीं। बट एडम is पीरो भाई, मैं मानता हूँ। बट आपको solo vs squad के लिए जो जो परफेक्ट चीज़ चाहिए मैं आप पहले ही आपको बता दूंगा। यहाँ पर कल मेरे को एक बंदे ने कॉमेंट करा था, अर्पण भाई स्काइलर, वुकोंग एंड यहाँ पर बोलते आलोक, तो इन तीनों में से कौन सा आपको यूज़ करना चाहिए। तो मैं बेस्ट सजेशन आपको दूंगा solo vs squad के लिए। फर्स्ट नंबर हम बात करने वाले हैं, यहाँ पर आलोक हील बढ़ाता है, यहाँ पर स्काइलर हील बढ़ाता है, वुकोंग हील नहीं बढ़ाता। तो इनमें से फर्स्ट कौन दौड़ता है? आलोक दौड़ता है, स्काइलर यहाँ पर फर्स्ट नहीं दौड़ता। तो बेसिक बात यही है, solo vs squad खेलने के लिए बेस्ट आपको यहाँ पर स्काइलर को हटाना पड़ेगा। आप टूर्नामेंट खेल लो या स्क्वाड के साथ खेल लो, स्काइलर से ग्लूवल फोर के आप मार सकते हो, तो ये आपकी बात होगी। एंड स्काइलर से आप ग्लूवल लगाओगे तो हील बढ़ेगा, बट आपके पास ग्लूवल होगा तो, एक बात समझ लेना, आपके पास ग्लूवल होगा तो। तो यहाँ पर आपके पास आती है आलोक एंड वुकोंग की। तो यहाँ पर आलोक एंड वुकोंग बताने से पहले दो जो कैरेक्टर स्किल है आपको ऑलवेज रखना पड़ेगा, वो तो यहाँ पर कैली और दूसरा यहाँ पर है हायातो। तो यहाँ पर दो जो कैरेक्टर स्किल है कैली एंड हायातो, ये ऑलवेज आपके पास कॉमन रहना चाहिए। आप किसी भी कैरेक्टर यूज़ कर लो, या आलोक या स्काइलर या वुकोंग, कैली हायातो आपके पास ऑलवेज रहना चाहिए क्योंकि ये दो कैरेक्टर solo vs squad खेलने के लिए नीडेड है। कैली फर्स्ट दौड़ आएगा एंड यहाँ पर जो हायातो है डैमेज ज़्यादा करेगा जब आपके ऊपर डैमेज पड़ेगा, क्योंकि solo vs squad जो डैमेज पड़ता है बहुत ज़्यादा पड़ता है और उससे आपका डैमेज भी बढ़ जाएगा। तो हायातो एंड कैली है, और उसके साथ आप कुछ भी लगा सकते हो, जैसे मैक्सिम लगा लिया, यहाँ पर आप एक भी कैरेक्टर वो भी लगा सकते हो। यहाँ पर ये हो गया हमारा, वो उसको बोलते हैं हॉकर हैकर आई, जो मोको हो गया, वो आप लगा सकते हो, जिससे आप ट्रेस हो जाएगा एनिमी, ठीक है। तो ये बता दिया क्या क्या आपको लगाना है पैसिव स्किल। अब एक्टिव स्किल की बात करते हैं तो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो आलोक एंड आप वुकोंग लगा सकते हो, बट वुकोंग अभी बहुत बंदे साथी हो गए हैं। वुकोंग बनने के बाद भी आपको एम करके जूम करके मार देते हैं, इससे वुकोंग अभी लगता है। तो आप आलोक यूज़ कर सकते हो, ये बेस्ट है, या आप स्काइलर यूज़ कर सकते हो। स्काइलर में बोल रहा था बट आप स्काइलर यूज़ कर सकते हो। स्काइलर जिसे ग्लोअर लगाओगे हेल बढ़ेगा, या आप आलोक यूज़ कर सकते हो, बेस्ट है। वुकोंग नहीं बोल रहा क्योंकि मेरे को थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है, इससे आपका स्पीड कम हो जाता है, ये मैं मानता हूँ यार, क्योंकि मेरे को वुकोंग से खेलने का अच्छा नहीं लगता, क्योंकि ये थोड़ा सा लेट हो जाता है, आपका मूवमेंट स्पीड कम कर देता है, धीरे धीरे घूमता है एंड आप वुकोंग से लगता है कि आप कर सकते हो तो कर सकते हो, इसको उतना मैटर नहीं है। जो पैसिव स्किल मैंने बोला वो आपको लगाना ही लगाना है, और एक्टिव स्किल पे आप आलोक एंड स्काइलर दोनों में से यूज़ कर सकते हो एंड वुकोंग भी यूज़ कर सकते हो। मैं नहीं बोलूँगा कि क्योंकि जोर ज़बरदस्ती नहीं है कि अर्पण भाई बोल रहा है यार तो यही यूज़ करना है, बट तीनों में से मैं बेस्ट बोलूँगा आलोक, जो हेल बढ़ाता है, स्पीड बढ़ाता है एंड स्काइलर, ठीक है। तो अभी के स्काइलर चल रहा है तो यही है। वुकोंग में यूज़ नहीं करना क्योंकि बार बार मेरे को जूम करके मार देते हैं। अच्छा प्रो प्लेयर हो तो, नूब प्लेयर हो तो नहीं मार पाएगा वुकोंग को, प्रो प्लेयर हुआ तो जूम करके आपका वुकोंग भाई फोड़ देगा, मैं बता रहे हैं, तब आपका बहुत प्रॉब्लम आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने बता दिया कौन सा कौन सा कैरेक्टर। और यहाँ पर जो स्काईलाइन का बात हुई तो स्काईलाइन तो यूज़ नहीं करना है, ठीक है। और यहाँ पर जो लोड आउट है, यहाँ पर लोड आउट पर आपको यहाँ पर बाउंटी यूज़ करना है एंड उसके साथ साथ यहाँ पर स्कैनर यूज़ करना है, ठीक है। तो स्कैनर एंड बाउंटी यूज़ करना है। ये सोलो वर्सेस स्क्वाड के लिए मेन परफेक्ट जो चीज़ है मैंने आपको बता दिया। स्काईलाइन यूज़ नहीं करना है, सिर्फ सरबोट एंड वहाँ पर जो मेन पैराशूट है वही यूज़ करना है, ठीक है। तो मैंने बता दिया सोलो वर्सेस स्क्वाड के लिए क्या क्या चीज़ नीडेड है, ठीक है। और अभी हम बात करते हैं कि कैसे आपको सोलो वर्सेस स्क्वाड पे मारना है। और गेम के अंदर जब चलते हैं, फर्स्ट नंबर है कि वेटिंग फॉर एनिमी। जब देख रहे हो स्क्वाड का बंदा धीरे धीरे आपके ऊपर मारने के लिए बढ़ रहा है और उनको पता नहीं आप इधर हो, तो अचानक से सडन फायर करो, ठीक है। आपको निकलते ही फायर करना है, ठीक है। एनिमी को जैसे पता ना चले आप उधर हो एंड सडनली अटैक करो, यहाँ पर बंदे को मार दो, जैसे मैंने मारा, देख पा रहा हो दो बंदे को मैंने कैसे उड़ा दिया एकदम से अचानक से। तो इनको पता चलता कि मैं वहाँ पर बैठा हूँ, तो ये लोग इधर से थोड़ी आते हैं, वो लोग घूम के आते हैं और मेरे को मार भी दे सकते थे। तो इसीलिए आपको क्या करना है, ऑलवेज बाय सडन अटैक करना है एंड वेट करना है एनिमी का, जब आपके क्लोज आ रहे हैं उनको पता नहीं कि आप इधर हो, तो अचानक से आप फायर कर दोगे एंड मारपीट करना स्टार्ट कर दो खुले में, नहीं है। आप वेटिंग करो, एनिमी को आने दो एंड उसके बाद फायर करो, देखो ना वो डर जाएगा। जैसा आप होता है ना दौड़ रहे हो एंड अचानक से कोई कवर से आपको फायर करता है, आपको कैसा लगता है, आप इजीली डाउन हो जाते हो। तो ऐसे ही आपको करना है सोलो वर्सेस स्क्वाड में, waiting enemy then sudden fire. First number tips and trick, waiting enemy and sudden fire, easily आप बंदे को मार दोगे। ये रहा फर्स्ट बात।
सेकेंड नंबर है कि location changing. Solo versus squad का मेन बात होता है लोकेशन चेंजिंग। जब समझ लो कि दो तीन बंदा, दो तीन प्लेयर आपके ऊपर रश कर रहे हैं ना, आपको मारना चाहते हैं, पूरा एकदम हाथ धो के बैठा है कि यार कब मिले ये बंदा, कब मिले सेकेंड लाइट पास मेरे सामने, मैं उसको खोपड़ी उड़ा दूंगा। जब उसको पता चल गया ना, तब आप क्या करोगे, मैं बताऊंगा। आप बस लोकेशन चेंज करते हो, फायर मत करो। जब तक वो एनिमी आपको पता ना चले, जब तक वो एनिमी पता ना करे कि भाई आप उसके सामने गुम हो गए हो, मतलब उसके सामने आप दिखे नहीं, तब तक आप दौड़ते रहो। क्योंकि जब दो तीन बंदा आपके पीछे पड़ता है, आपको लोकेशन चेंज करते रहना है, करते रहना है, जब तक वो लोग समझ ना पाए कि ये बंदा क्या कहाँ क्या कर रहा है, इधर गया उधर गया ऊपर गया नीचे गया, मतलब पता नहीं चल रहा है एनिमी गया कहाँ। तो उसीलिए ऑलवेज लोकेशन चेंज करते रहो। solo vs squad में बेस्ट टेक्निक है बंदे को घुमाने का, बंदे को अप्रैल फूल बनाने का। तो always location change solo versus squad में मेन बात होती है। तो नेक्स्ट है कि solo vs squad में ऑलवेज आपको किल कॉन्फर्म कर लेना है। मैं क्यों बता रहा हूँ कि भाई solo vs squad में किल आपको कॉन्फर्म कर लेना है, तो मैं चीज़ दिखाने वाला हूँ आपको, सब लोग देख के शौक हो जाएगा, सब लोग बोलेंगे ये क्या बात हो अर्पण भाई, किल क्यों कॉन्फर्म करना है। जब भी आपको मौका मिले किल कॉन्फर्म करो, नहीं तो यहाँ पर मैं आपको चीज़ दिखा रहा हूँ, मैं यहाँ पर खेल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर खेल रहा हूँ solo vs squad, तो मेरे सामने एक एनिमी है, ठीक है। तो मैं उसके पास जाके यहाँ पर मारूंगा और मेरे पीछे से भी पड़ रहे दो तीन बंदे। मैंने इसको बहुत मेहनत करके इसको वन टैप टाई करके इसको मैंने डाउन कर दिया, ठीक है। तो बहुत बढ़िया, मैं यहाँ पर कवर लेके मेरे टाइम पे हील कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने सोचा मेरा हेल्थ कम है तो मैं हील कर लेता हूँ। देन उसके बाद जो होता है ना, ये यहाँ पर ये बंदा कहाँ से आके भाई उसका किल कॉन्फर्म करने लग जाते हैं। ये भगवान क्या जुल्म है भाई, तुमको दिखता नहीं यार अर्पण भाई इधर है भाई, आके किल कॉन्फर्म कर लेता है। तो यही बात है भाई, solo vs squad में आपको ऑलवेज किल कॉन्फर्म कर लेना चाहिए, नहीं तो कौन नुबड़ा कहाँ से आके भाई आपका किल मार लेता है या मेरा किल कोई और मार लेता है, तो यही सीन होता है, देख पा रहे हो। तो इसीलिए solo vs squad में ऑलवेज आप डाउन करके किल कर लो, चांस भी ना दो यार। तो इसीलिए बताते हैं always kill confirm in solo versus squad. Last number हम बात करते हैं कि स्पेशल जो टेक्निक है solo vs squad का, कवर लो फायर करो, कवर लो फायर करो। उससे भी अच्छा कि भाई आपको हेडशॉट मारना होगा, जितना से ज़्यादा हो सके आप एम पी फोर्टी यूज़ करो, शॉटगन यूज़ करो या स्कार यूज़ करो, कुछ भी यूज़ करो, आपको ज़्यादा से ज़्यादा ड्रैग करना है। आप ज़्यादा से ज़्यादा ड्रैग करोगे ना, एनिमी को मारने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी, क्योंकि आप यहाँ पर ज़्यादा हेडशॉट मारोगे तो आपका गोली कम जाएगा और एनिमी जल्दी जल्दी मर जाएगा। तो इसीलिए solo vs squad में जब भी आप मार रहे हो एकदम से हेडशॉट मारने की ट्राई करो। एटलीस्ट तीन गोली में तो दो हेडशॉट आपको मारना ही होगा, क्योंकि बॉडी शॉट का आपका एम सेट सही रहेगा तो सही बात है, बट हेडशॉट रहेगा तो बहुत ही लेजेंड वाली बात हो जाएगी। आप इजीली एनिमी को हेडशॉट से मार पाओगे तो ये बेस्ट टेक्निक है।
तो solo vs squad कैसे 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 आपको पूरा स्क्वाड आउट करना है मैंने आपको बता दिया। फर्स्ट नंबर से एक बार रिवाइंड कर लेते हैं। फर्स्ट मैंने कैरेक्टर स्किल बताया, क्या आपको यूज़ करना है, क्या क्या चीज़ें आपको यूज़ करना है, क्या नहीं करना है, मैंने आपको बताया। नेक्स्ट मैंने बताया कैसे आपको कवर लेना है, फायर करना है, कैसे आपको एनिमी किल मारना है, ये करना है, मैंने सब कुछ मैंने बता दिया। वीडियो को और एक बार आप देख सकते हो रिवाइंड करके या पीछे जाके कि भाई क्या क्या मैंने बताया solo vs squad खेलने के लिए। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर दो। Best solo versus squad tips and tips and tricks. तो ज़रूर यार, आज तक के लिए बाय बाय, नेक्स्ट दिन मिलते हैं। Thank you, love you all मेरे भाई। और यहाँ पर ये चाचा क्या करने की कोशिश कर रहा है, ये चाचा इधर तो देखो, ये देखना क्या कर रहा है, ये ऊपर चला गया, देख पा रहे हो। और मैं बस वेट करो, देखते हो जैसे मैं बोला था ना solo vs squad वेट करना चाहिए, ये बंदा ऊपर गया, उसके बाद फिर से नीचे आएगा। हे क्या कर रहे हो, hey you listen to me, you are my love. चलो मार दिया, तो ख़त्म। लाइक कर देना सभी वीडियो को ज़रूर।